समस्कार दोस्तों आज हम सुबाशितानी इस चाप्टर का बैस करने वाले हैं सुबाशितानी का मिनिंग होता है अच्छे विचार तो चलिए शुरुवत करते हैं तो सबसे पहले हम श्लोक पढ़ेंगे श्लोक का उच्चारन समझेंगे उसके बाद तात्परिय और उसके बा लाइन टू लाइन मिनिंग तो चलिए शुरुवत करते हैं गुणा गुनेदनेश्य गुणा भवनती ते निर्गुनम प्राप्य भवनती दोशाह सुषवादुतो यहा प्रभवनती नद्य समुद्रमासाध्य भवनत्य पे यहा तात्पर यह है कि गुणवान वेक्तियो पार चले जाते तो बुरे बन जाते हैं उदारन के त्वर उपर बताते हैं कि जैसे नदिया पहाड़ों से निकलती है तो मिठा पानी से युक्त रहते हैं, मगर जब वो समुद्रों को जाकर मिलती है, तो पानी पीने लायक नहीं रहता है, ऐसे उस लोका कहने का तात परे, अभी लाइन टू लाइन में निग, गुना गुना दनेशु, गुना भवन्ती, गुनवान युक्तियों में जो गुन होते हैं, वो गुन बन जाते हैं, जैसे सुस्वादुतोयाहा प्रभवन्ती नद्यह, मिठा पाने से युक्त, जो पीने लायक पानी है, वो नदिया लेकर भहती है, मगर वही नदिया, जब समुद्र मास आध्य भवन्ते पे आहा, जब समुद्र को मिल जाती है, तो वो पानी पीने लायक नह रहता है इस तरह से पहला श्लोक दूसरा श्लोक साहित्य संगीत कलाव ही नह साक्षात पशुहु पुच्छ विशान ही नह तुरुनम न खादन न पिजीव मान तद भागदेयं परमं पशुनाम इस लोक का तात पर यह है कि जिस इंसान के पास किसी तरह का नौलेज नहीं है वह पशु की तरह है ऐसा इसमें बताया है और उस पशु का भाग्या उससे भी स्रेश्ट है तो चले अभी लाइन टू लाइन मिनिंग समझ लेते हैं साहित्य संगीत कलाव ही नह जिसके पास नहीं लिटरेचर का नौलेज है नहीं म्यूजिक का नौलेज है और नहीं किसी उसके पास कोई स्कील है ऐसा इंसान साक्षात पशु हुआ पुच्चे विशा नहीं ही नहीं साक्षात पशु है पशु मतलब जानवर है अनिमल है और कैसा है जिसके पास नहीं पूछे और नहीं सिंग है और बताते हैं कि तुरुनाम नखादन नपीजीव मान हो और वह वह पशु जो कुछ भी ना खाता हुआ मतलब बुड़ा है या बिमार है और कुछ भी नहीं खा रहा है फिर भी जी रहा है वह पशु तद भागदेयं परमंपशुनाम उस पशु का भाग्य उस इंसान से भी अच्छा है बड़ा है स्रेष्टा है त्रश लोग लुग दसे नस्यति यशह पिशु नस्य मैतरी नश्टक्रिये स्कूलम अर्थपरस्य धर्मह विद्यापलम व्यसनिनह कुरुपनस्य साउक्यम राज्यम प्रमत्त सचिवस्य नराधि पस्य तो इस लोग का अर्थ लुग दस्यनश्यति यशहौ लोभी इंसान का यश सकसे न नश्ट हो जाती है नश्ट क्रियस्य कूलम और जो कुछ काम नहीं करता है जिसकी कोई क्रिया नहीं होरे जो एक जगह पर बैटा है उसका कूल उसकी फैमिली नश्ट हो जाती है उसका वंश नश्ट हो जाता है अर्थपरस्य धर्म हा और जो पैसो का लालची है पैसो की कुरुपनस्य सवक्यम और कंजू स्विक्ति का सूख नश्ट हो जाता है। राज्यम प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य और जीस राजा का मंत्री आलसी है उसका राज्य नश्ट हो जाता है। चोता स्लोक पित्वा रसम तु कटुकम मधूरम समानम माधूर्यमे वजनेन मधूमक्षिकासो संतस्ततहे वसमसजन दूर्जनानाम शुरुत्वा वचह मधूर सूक्तरसम सुरुजनती। इस लोकतत पर यहाए कि जिस तरह से मधूमक्षि कडू मधूर किसी तरह का भी रस सेवन करके अच्छा ही रस निर्मान करती है। जिसे हम हनी कहते हैं वो मिठाई होता है। उस तरह से सजन बुरे अच्छे वचन सुनकर अच्छा ही बोलते है। लाइन टू लाइन मनिंग पित्वा रसम्तु कटुकम मधूरं समानम कडवा हो या मिठा हो एक समान रस पीकर माधूर्यमेव जनेन मधूमक्षि कासव। वह मधूमक्की मधूरताही मतलब मधूर रसी निर्मान करती है। जो हनी होता है वो मिठाही होता है। संत सतहेवसम सज्जन दुर्जनानाम और उसी तरह से संत सज्जन और दुर्जनों के बारे में एक समान होते हैं मतलब सज्जनों के और दुर्जनों के हर तरह के वचन सुनकर जब वो बोलते हैं तब वो मदूर ही बोलते हैं मिटा ही बोलते हैं भला ही बोलते हैं पाचवाश लोग विहाय पाउरुशम योही दैव मेवाव लंबते प्रासादसिह वत तस्य मूर्धनी तिश्टनति वायसाहा इस लोग के तत पर यहाँ है कि जो इंसान भाग्य पर ही विश्वास करता है और कुछ भी नहीं करता है वह इंसान किसी महल के सामने जो शेर का स्टैच्य होता है और उस पर कोई भी आकर बैठता है जैसे कोवे आकर बैठते हैं मगर वो कुछ नहीं कर पाता है उस तरह से वह इंसान होता है ऐसा इसमें बताया गया है तो श्लोक का लाइन टो लाइन में विहाय पाउरुशम योही जो इंसान पाउरुशम मतलब सामर्थ्य अपनी ताकत को छोड़ कर केवल भाग्य पर ही विश्वास करता है भाग्य का इसाहारा लेता है उस तरह से वह इंसान हो जाता है मतलब कुछ काम का नहीं रहता है मतलब उसके जीवन में कोई प्रगती कोई ग्रोथ नहीं हो सकता है स्लोक नमबर 6 पुश्व पत्र फलत चाया मूल वलकल दारू भी धन्या मही रूहा एशाम विमुखा यान्ति नार्तिन इस स्लोक में पेड़ों का महतों बताया गया है कि पेड़ का हर एक पार्ट किसी ना किसी काम के लिए आता है तो यही इस स्लोक में बताया गया है लाइन टू लाइन मिनिंग पुश्व पत्र फलत चाया पुश्व मतलब फुल पत्र मतलब पत्ते फल मतलब फल, छाया मतलब छाओ, मूल मतलब पेड का मुल, वलकल मतलब पेड की छाल, दारू मतलब पेड की लकडिया, इन सब के द्वारा पेड धन्य है, क्योंकि इन सब का जो यूज है, वो हर कोई करता है, धन्या महीर हुआ हा, इसलिए पेड धन्य है, महीर हुआ हा अर्थिन मतलब याचक मांगने वाला जो पेड़ के पास आता है वो कुछ ना कुछ लेकर ही जाता है इमुखा मतलब कभी भी खाली हाथ नहीं जाता है इसलिए ये पेर धन्य है चिंतनिया ही विपदाम आदावेव प्रतिक्रियाह नकूपखननम युक्तम प्रदीप्ते वन्निना गुरुहे श्लोक कतत पर यह है कि कोई भी समस्या आने से पहले आपके पास समाधान होना चाहिए उस समस्या का निराकरन आपके पास होना चाहिए नहीं तो घर में आग ल चिंतनिया ही विपदाम आदावेव प्रतिक्रियाह चिंतनिया सोचना चाहिए विपदाम समस्या प्रॉब्लेम से पहले प्रतिक्रियाह उसकी उपर निराकरन समस्या निराकरन आपको ढूनना चाहिए ना कूपखननम युक्तम कूवा खोदना सही नहीं है कब प्रदीप् वनिना गुरुहे जब घर में आग लग गई और तब कुवा खोद रहे हो एक कुछ सही नहीं है तो इस तरह से आज हम ने इस पार्ट का बैस कर लिया है समझ लिया है आगे हम कोशन अंसर दे रहे आपो देख लिजे धन्यवाद कर दो लिजे बहुत है आगे हम कोशन रगे हैं अंसर देख लिए